आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। प्रत्येक वीडियो जो है इस चैनल का बड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये साधकों के लिए डेडिकेटेड है। जो भी साधकों को आवश्यकताएं हो सकती हैं इन्फॉर्मेशन की, Sadhana के प्रारंभ में, सा-, साधना, Sadhana के मध्य में और Sadhana के बाद में, वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ देने का एक जगह में प्रयास है। इस, इस चैनल में जो भी जानकारियाँ आपको दी जा रही हैं वो बहुत ही दुर्लभ हैं और लेकिन प्रामाणिक हैं, शास्त्रों पर बेस्ड हैं, वेदों की संहिताओं पर बेस्ड हैं, सच्चे योगी लोह योगी हैं, उनकी बातें हैं, उनके ऊपर बेस्ड हैं। तो इस प्रकार से बहुत ही प्रामाणिक जानकारियाँ इन वीडियोस के माध्यम से देने का एक प्रयास है, जिससे कि कोई भी गलती होने की गुंजाइश न रहे और एक साधकों को निर्णय लेने में एक आसानी रहे कि उनको क्या करना चाहिए, कौन सी साधनाएं सेलेक्ट करनी चाहिए, कौन सी छोड़नी चाहिए। ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है एक ही जगह में मिलना इस चैनल की एक विशेषता है। अब ये जो वीडियो है ये है MAHA SHIVRATRI VRat Rahasya, मास शिवरात्रि व्रत JYOTIRLING Shiv Sayujya। ये वीडियो जो भी मैं ये भगवान शिव के ऊपर मैं कुछ बना रहा हूँ, इनको आपको प्लेलिस्ट में देखिएगा, आपको मिलेंगे। शिव रहस्य के नाम से आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा ये जो भी वीडियोज़ हैं, जो भी भगवान शिव से संबंधित हैं और उनसे जो भी टॉपिक्स हैं वो सारे के सारे आपको शिव रहस्य में मिलेंगे। बहुत ही इसमें आपको दुर्लभ जानकारियाँ भी मिलेंगी। अब मैं इस वीडियो को प्रारंभ कर रहा हूँ यहाँ पे। तो इस वीडियो में चूँकि मैंने बताया MAHA SHIVRATRI VRat Rahasya के बारे में बता रहा हूँ आपको। अब ये जो है MAHA SHIVRATRI VRat, उसके रहस्य है। तो MAHA SHIVRATRI VRat होता कब है? तो ये फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को होता है। इसमें जो है कालज्ञान वाली एक वीडियोज़ हैं मेरे, उनमें देखिएगा, उसमें मैंने जो, अ, पंचांग में जो भी, अ, मास होते हैं उनके बारे में वर्णन किया हुआ है, तिथियों के बारे में वर्णन किया हुआ है, उसको आप देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगी। नहीं तो पंचांग में देख के देखेंगे फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को महाशिवरात्रि का जो व्रत होता है। अब इसी तिथि में ही क्यों होता है? कृष्ण पक्ष की चतुर्-, चतुर्दशी का क्या महत्व है, पहले तो ये समझ लें।
जो कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी होती है, ये इसको शिव जी की तिथि कहते हैं। क्यों कहते हैं? कि जो आने वाली जो अमावस्या होती है, यानी कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी के बाद में अमावस्या आएगी, तो जो आने वाली अमावस्या है उसके कुछ दुष्प्रभाव हो सकते हैं, उसको रोकने के लिए शिव उपासना करी जाती है। क्योंकि जो है शिव जी जो है वो तम को रोकते हैं या तामसिक शक्तियों को रोक देते हैं, और बहुत सारी तामसिक शक्तियां जो होती हैं वो अमावस्या को प्रभावी रहती हैं। उनको रोकने के लिए एक दिन पहले शिव जी की आराधना यदि कर ली जाती है तो अमावस्या के जो दुष्प्रभाव होते हैं वो रुक जाते हैं। एक तो एक एक्सप्लेनेशन है इस चीज़ का कि कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को जो शिव जी की तिथि है, अब कितनी जो जो कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी जो होगी वो हर महीने आएगी, तो हर महीने की जो यानी प्रत्येक मास की जो कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी होगी उसमें जो व्रत रहा रहता है उसको मास शिवरात्रि व्रत कहते हैं। महीने का शिवरात्रि व्रत कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को होता है हर महीने के, ये मिलेगा। अब इसमें क्या हुआ कि लेकिन जब फाल्गुन मास आएगा तो उसकी जो कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी होगी उसमें जो होगा ये शिव महाशिवरात्रि पड़ती है, महाशिवरात्रि व्रत होता है। यानी बाकी महीने में जो भी कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को जो व्रत हो रहा है उसको मास शिवरात्रि व्रत कह रहे हैं, लेकिन फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को जो व्रत हो रहा है उसको महाशिवरात्रि व्रत कह रहे हैं। यानी कि नॉर्मल शिवरात्रि जो हो रही है व्रत, उससे ऊपर में महाशिवरात्रि हो गया व्रत फाल्गुन मास में। तो फाल्गुन मास में क्या हुआ, क्योंकि फाल्गुन मास जो होता है वो वर्ष का जो होता है वो अंतिम मास होता है। ये मैं आपको हिंदू पंचांग की बात बता रहा हूँ, उसमें से आप देखेंगे तो चैत्र मास प्रारंभ होगा, फिर आके जो फाल्गुन मास आया ये वर्ष का अंतिम मास होगा, इसके बाद नए वर्ष का चक्र प्रारंभ हो जाता है। तो एक तो ये बात हुई, तो मैंने आपको बताया है ये फाल्गुन मास को क्यों का एक्सप्लेनेशन दिया आपको, कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी का दिया। तो महाशिवरात्रि जो पड़ती है वो फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को पड़ती है। फाल्गुन मास आपको पता चल गया, कृष्ण चतुर्दशी को के बारे में पता चल गया। अब रही बात की महाशिवरात्रि रात्रि कहाँ से आई, रात्रि को क्यों होता है, दिन में क्यों नहीं होता? महाशिवरात्रि, रात्रि का क्या मतलब है?
रात्रि को तमोमयी माना जाता है, जो कि संहार काल के रूप में माना जाता है उसको, और शिव जी को वो बहुत प्रिय होती है। ऋग्वेद के रात्रि सूक्त में भी ये बताया गया कि हे रात्रि, उसकी मतलब रात्रि की उपासना इसलिए करी जाती है कि हमारे पास तम ना आए। अब तामसिक शक्तियों को मैंने बताया कि इसके पहले में कि उनको रोकने का कार्य जो है वो शिव जी का होता है, उसको रोक देते हैं। तो इसलिए रात्रि को जो है उनकी आराधना और जागरण किया जाता है शिव जी का। महाशिवरात्रि व्रत के दिन में इनके जो तीन अंग माने गए हैं इस व्रत के, एक तो उपवास, दूसरा जागरण और तीसरा शिव पूजन। पहले तो ये समझ लें कि ये व्रत जो है सभी कोई कर सकता है, किसी भी कोई भी आयु का कर सकता है, पुरुष स्त्री बालक कोई भी कर सकता है, किसी किस्म का कोई बंधन नहीं है इसके अंदर में। और अब यह है उपवास इसके अंदर में करना चाहिए। जो महाशिवरात्रि व्रत के उपवास, उपवास जो उसका है पहला एक अंग है व्रत और उपवास। व्रत और उपवास एक ही चीज़ मानी जाती है। व्रत का मतलब यह है कि जिस कार्य, जिस कर्म के द्वारा भगवान का सानिध्य मिलता है उसको व्रत कह लीजिए। उपवास का मतलब जो, जो जीव होता है, मनुष्य है, वो देवता के समीप वास करता है, ये होता है। तो इसलिए व्रत उपवास दोनों को ही एक मानना चाहिए। बेसिकली भगवान के पास पहुंचने के लिए जो भी हम कार्य कर रहे हैं, जिस कर्म के द्वारा, वो व्रत हो गया, उपवास हो गया। दूसरा, जागरण क्यों किया जाता है? तो एक तो <clears throat> जागरण के बारे में महाशिवरात्रि के व्रत के दिन रात में जो जागरण होता है वो क्यों किया जाता है? वो होता है शिव जी के सायुज्य के साथ के लिए। सायुज्य मतलब साथ के लिए, उनका, उनका साथ मिले, वो साथ में रहें, उनसे हमेशा हमारा जुड़ाव बन जाए हमेशा के लिए। तो उसका अगर और तत्वात्मक दृष्टि से और विवेचना करी जाए महाशिवरात्रि की, तो उस दिन जो होता है एक JYOTIRLING का प्रादुर्भाव होता है महाशिवरात्रि के दिन। महाशिवरात्रि की मतलब जो रात होती है उस दिन की बात हो रही है। तो उस दिन JYOTIRLING का प्रादुर्भाव होता है, इसको सृष्टि का प्रारंभ माना जाता है। पौराणिक रूप से कथाओं के रूप में है कि शिव पार्वती का विवाह हुआ था, लेकिन इसकी भी तत्व दृष्टि से अगर विवेचना करी जाए तो और भी कुछ चीज़ें बताई जा सकती हैं, लेकिन मैं अभी उस चीज़ को यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ। लेकिन अगर आपको और डिटेल में जाना है इस JYOTIRLING का प्रादुर्भाव होना इन सब के बारे में, तो आप एक वीडियो नंबर एक सौ उनतालीस में बता रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, काशी वाराणसी रहस्य भाग चार।
दृश्य और अदृश्य काशी के बारे में मैंने बताया है। उसमें मैंने पूरी पूरी जो अदृश्य काशी है और किस प्रकार से दृश्य काशी, इन दोनों का क्या संयोग हो रहा है उस स्थान पे, और वहाँ पे जो JYOTIRLING है और शिव जी की उपस्थिति है, किस कितने एरिया में है शिव जी की उपस्थिति है, कितने एरिया में JYOTIRLING की उपस्थिति है, ये सब मैंने बातें बताई हुई हैं। तो उसमें आपको और चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो महाशिवरात्रि को क्या होता है कि JYOTIRLING का प्रादुर्भाव होता है, जिसको सृष्टि का प्रारंभ भी माना जाता है। इसलिए रात्रि जागरण करने से उस JYOTIRLING की जो ऊर्जा होती है वो साधक को मिलती है। ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये। तो क्या होता है कि तीसरी चीज़, जब रात में जागरण भी हो रहा है, साथ में पूजन भी, शिव पूजन भी करना चाहिए। तो क्या करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए। ध्यान और अपने अंदर जो है उपवास वगैरह करने से जो होता है, चित्त की जो वृत्तियाँ होती हैं उनको कंट्रोल में लाया जाता है उसको। तो ये भी योग कई पार्ट हैं सारे। जप करे जाते हैं भगवान शिव के मंत्रों के, तो जो भी स्तोत्र पाठ करें, मंत्र जप करें, और उनको कुछ पदार्थ अर्पित जरूर करने चाहिए। जो शिवलिंग है उसमें जल है, दूध है, पुष्प है, चंदन है, बेलपत्र है, शहद है, और भगवान शिव की आराधना करके फल उनको अर्पित करने चाहिए, धूप अर्पित करनी चाहिए, दीप अर्पित करना चाहिए, ये सब करना चाहिए। अब ये भगवान शिव का जो है मतलब महाशिवरात्रि बहुत ही एक इम्पोर्टेंट पर्व है ये, और प्रमुख पर्व है ये। और कश्मीर शैव मत में इस त्यौहार को हर रात्रि भी कहते हैं। अब इस व्रत के जो मैं लाभ बताऊं और चीज़ें बताऊं, उसके पहले मैं आपको बता दूं कुछ जो कुछ बैकग्राउंड वीडियोस हैं जो कि आपको लोगों को अवश्य देख लेने चाहिए, और जो भगवान शिव के बारे में ही हैं, और इसके बारे में डिटेल जो है मैं बता रहा हूँ कि वो आपको मिलेंगी वीडियो नंबर 3 शिव शक्ति बिंदु, वीडियो नंबर 8 शैव तंत्र की उत्पत्ति, वीडियो नंबर 217 शिव लिंग रहस्य भाग 1, और वीडियो नंबर 218 शिवलिंग रहस्य भाग 2, वीडियो नंबर 230 व्रत पर्व रहस्य भाग 1, और वीडियो नंबर 139 काशी वाराणसी रहस्य भाग 4 दृश्य और अदृश्य काशी। अब मैं यहाँ बता रहा हूँ कि MAHA SHIVRATRI VRAT के लाभ क्या हैं, एक साधक की दृष्टि से देखा जाए, और जो भी करते हैं श्रद्धालु लोग, क्या लाभ हो सकते हैं। तो इसके बहुत लाभ हैं। आप देखें कि मैंने बताया कि महाशिवरात्रि को जो होता है JYOTIRLING का प्रादुर्भाव होता है। तो सोचिए कि पूरी ब्रह्मांड में, सृष्टि में, हमारे पृथ्वीलोक में कितना बड़ा कहना चाहिए भारी परिवर्तन उस समय जो है प्रकृति में हो रहा होता है। वो जो ऊर्जा होती है वो प्रभावित हो रही होती है, तो उस, उस ऊर्जा के प्रवाह को एक ग्रहण करना अपने अंदर तभी होगा जब हम अपने अंदर को खाली करें, अपने खाली मतलब हम शांत रहें, इधर उधर की बातें नहीं सोचें उस रात में, भगवान शिव का ही चिंतन करें, उन्हीं की आराधना करें, जो भी है उन मतलब अपने आप को खाली रखें, घर परिवार चिंताएं इधर उधर की, करियर की और सब बातें, ये सब चिंताओं को छोड़ देना चाहिए, शांत होने का प्रयास करना चाहिए। जितना खाली हो जाएंगे उतनी महाशिव महाशिवरात्रि की रात्रि में जो हमको चेतना मिलेगी जब जागरण हम करेंगे तब। तो व्रत के लाभ क्या होंगे? भगवान शिव से जब आप सायुज्य की बात कर रहे हैं तो फिर लाभ क्या होंगे? उनके अनंत लाभ हो जाएंगे। लेकिन फिर भी कुछ अगर बताने के लिए है तो सुख शांति मिलेगी, परिवार का में जो भी कुछ होगा उनका वेलफेयर होगा, अच्छा होगा उनके लिए, सब प्रकार से आपस में संबंधों में भी मधुरता आएगी। और जो कोई यदि जो अविवाहित लोग हैं उनकी वो, वो लोग करते हैं उसको तो उनको अच्छा पति या पत्नी मिलने की प्राप्ति की संभावनाएं बनेंगी। भौतिक और आध्यात्मिक रूप से भी हर प्रकार से ये व्रत लाभकारी होता है। यानी कि प्रत्येक साधक जो भी है उसको ये कोशिश करके इस व्रत को अवश्य करना चाहिए, महाशिवरात्रि व्रत करना चाहिए। और रात जो मैंने बताए तीन अंग, उनका पालन करना चाहिए, उपवास, जागरण और शिव पूजन। और डिटेल में जानने का अगर प्रयास करना है शिव शक्ति के बारे में और डिटेल में जाना है तो मैंने वीडियो बैकग्राउंड वीडियो जो बताया उनको देख लीजिएगा। खासतौर पे वीडियो नंबर तीन शिव शक्ति बिंदु अवश्य देखिएगा। और वीडियो नंबर एक सौ उनतालीस काशी वाराणसी रहस्य भाग चार दृश्य और अदृश्य काशी, ये अवश्य देखिएगा आप। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।